जय श्री श्याम दोस्तों, मैं हूँ राखी और आप सभी का स्वागत करती हूँ मैं अपने channel L A C T rakhi rasoi में। आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ पुदीना चटनी, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट, बनाने में एकदम आसान है। आप सभी फुल रेसिपी देखना चाहते हैं तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर ले चैनल को। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पे लिया है धनिया और पुदीना, दोनों ही मिक्स करके मैं चटनी बनाऊँगी। दोनों चीज़ों से जो है चटनी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है गाइस। तो ये देखिए चार पाँच दिन पहले मेरे हस्बैंड जी लाकर फ्रिज में रख दिए थे और मैं बनाना भूल गई थी। जब मैं देखी तो मैंने कहा चलो बना ही लेते हैं चटनी और आप सभी के साथ में शेयर भी कर देते हैं। बहुत ही अच्छी लगती है खाने में, बहुत ही चटपटी मैं बनाकर दिखाऊँगी। तो देखिए पुदीना को सबसे पहले जो है साफ़ करना है। तो इस तरीके से जो फ्रेश पत्ते दिखेंगे उसको इस तरीके से तोड़ लेंगे और तोड़ने के बाद इसी तरीके से हम धनिया को भी साफ़ कर लेंगे। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और इस चटनी को जब आप खाएँगे तो आप एकदम खुश हो जाएँगे, इतना स्वादिष्ट इसका चटनी लगता है खाने में। तो देखिए इसी तरीके से मैं धनिया और पुदीना दोनों ही जो है तोड़ कर रख लूँगी। और ये देख सकते हैं मैंने यहाँ पे धनिया और पुदीना दोनों ही तोड़ लिया है। पुदीना थोड़ा ज़्यादा है और धनिया थोड़ा कम है। चा, आप चाहे तो बराबर भी ले सकते हैं। तोड़कर रखने के बाद अब इसे अच्छे से जो है मैंने धो लिया है। दो तीन पानी से अच्छे से मैंने धो लिया। अब चलिए इसे मिक्सी जार में पीसते हैं। तो इस चटनी में जो है ज़्यादा कुछ नहीं डालेंगे, सिर्फ लहसुन, अदरक और हरी मिर्च, इस तीनों चीज़ों से जो है फ्लेवर बहुत ही बढ़िया उभर के आता है खाने में। तो आप यही डालकर बनाइएगा और खाने में बहुत स्वादिष्ट लगेंगे। टमाटर वगैरह डालेंगे तो उतना टेस्ट जो है उभर कर नहीं आता, जो इसका नेचुरल जो टेस्ट होता है वो उभर कर नहीं आता है। अगर आप डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं जो है इस तरीके से बनाती हूँ। देखिए लहसुन, अदरक और हरी मिर्च को जो है मैंने मिक्सी जार में डाल दिया है। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक डालूँगी, काला नमक भी सफ़ेद नमक भी। तो मैंने अभी डाल दिया है काला नमक, उसके बाद डाल रही हूँ सफ़ेद नमक। और सफ़ेद नमक डालने के बाद इसमें डालूँगी अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर डालना चाहे तो ये डाल सकते हैं, अगर ये नहीं डालना चाहे तो इसके जगह जो है नींबू का रस ले ले। तो मुझे नींबू के रस से ज़्यादा अच्छा लगता है अमचूर पाउडर डालना। आधा ही चम्मच डाली हूँ और आधा चम्मच डाल रही हूँ यहाँ पर भुना हुआ जीरा पाउडर। बस इसमें इतना ही सामान जाएगा। उसके बाद इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच के लगभग मैं डाली हूँ पानी। नॉर्मल पानी डालने के बाद अब इसमें धनिया पुदीना दोनों ही चीज़ को मैं ऐड कर दूँगी।
और ऐड करने के बाद चलिए अब इसे पीस कर दिखाते हैं। ये देख सकते हैं गाइस, मैंने यहाँ पे जो है धनिया पुदीना की चटनी बनाकर तैयार कर लिया है।
और इस चटनी का फ़ायदा बहुत ज़्यादा है। इस चटनी को आप ज़रूर बना के खाएँ गर्मियों के टाइम में, स्पेशली गर्मियों के टाइम में जो है ये चटनी बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो आप लोग ज़रूर बनाकर खाएँ और इतना टेस्ट अच्छा आएगा कि आप लोग एक बार बनाकर खाएँगे और बार बार बनाना पसंद करेंगे इस चटनी को। तो पुदीना कुछ इस तरीके से बनाकर आप सभी खा सकते हैं। एकदम सिंपल आसान तरीका है और जितना सिंपल आसान तरीके से ये चटनी बनाकर खाएँगे आप, उतना ही खाने में जो है स्वादिष्ट लगेंगे गाइस। तो चलिए अब आपको निकाल कर दिखा देते हैं। तो देखिए कटोरी में हम इस तरीके से पलट लेंगे। थोड़ा सा पुदीना पत्ती से जो है इसे डेकोरेट कर देंगे ताकि पता तो चले कि पुदीना की चटनी है। तो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट यम्मी चटनी बनकर तैयार है। मेरी रेसिपी पसंद आए प्लीज़ प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्रेंड फैमिली के साथ में ज़रूर शेयर करें। मेरे चैनल पे और भी रेसिपी अपलोड है, प्लीज़ जाके चेकआउट करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, जब तक के लिए बाय बाय।